चीन की मक्कारी एक बार फिर सामने आई है। एक बार फिर भारत के जख्म हरे हुए हैं। नमस्कार, स्पेशल एडिशन के साथ मैं नेहा दुबे। चीन की मक्कारी की कहानी पुरानी है। हालात ये है कि एक आतंकी हमला जिसकी पूरी दुनिया गवाह बनी, उसका mastermind pakistan में स्टेट गेस्ट बना। यूएन के जरिए ग्लोबल आतंकी घोषित कराने की भारत की कोशिश पर चीन ब्रेक लगा दिया। चीन और pakistan की नापाक जोड़ी एक बार फिर बेनकाब हुई है।
मैं झूठा मैं मक्कार। अगर चीन के लिए कोई मूवी बॉलीवुड में बनती तो ये टाइटल देने के लिए 10 सेकंड भी सोचने की जरूरत शायद ही पड़ती। भारत के साथ चीन के कई दशकों से चले आ रहे धोखे की कहानी यही साबित करती है। दुनिया में शायद ही कोई मुल्क ऐसा हो जो चीन की तरह मक्कारी के रास्ते पर चलता हो। 2008 में हुए 26/11 मुंबई हमले पर चीन की चालबाजी फिर से सामने आ गई है। pakistan परस्त चीन की नीति इतनी बेशर्म हो गई है कि इस बार चीन ने इंसानियत को भी दरकिनार कर दिया। चीन की वजह से लश्कर ए तैयबा का आतंकवादी साजिद मीर एक बार फिर ग्लोबल आतंकवादी घोषित किए जाने से बच गया। भारत के प्रस्ताव का चीन ने समर्थन नहीं किया। इस एक घटना ने चीन की सदियों पुरानी धूर्तता को एक बार सामने ला दिया है। वैसे भारत आधिकारिक तौर पर नीतियों और नियमों की मर्यादा में रहते हुए जितनी खरी खोटी सुना सकता था उतना चीन को सुना चुका है, लेकिन सिर्फ सुनाने भर से चीन का पाप खत्म नहीं हो जाता। चोर चोरी से जाए पर हेरा फेरी से बाज नहीं आता। लेकिन इस बार चीन को दुनिया के सभी देशों के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पर भारत ने आईना दिखा दिया। ये वीडियो देखिए, जब यूएन में भारत ने साजिद मीर का ऑडियो टेप सुनाया, जिसमें भारतीय राजनयिक ने चीन और pakistan की नीयत को इकट्ठा बेनकाब किया।
छत पे चल रहा है, कोई आ रहा है जा रहा है, उसको फायर ठोको, उसे नहीं पता यहाँ पे क्या हो रहा है।
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह।
तो जो जहाँ पे आपको मूवमेंट नजर आती है, बंदा की छत पे चल रहा है, कोई आ रहा है जा रहा है, उसको फायर ठोको, उसे नहीं पता यहाँ पे क्या हो रहा है।
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह।
विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव प्रकाश गुप्ता ने यूएन में कहा, चीन को भारत की चपत। चीन की यह हरकत से 26/11 के पीड़ितों की न्याय की आस अधूरी। कुछ निजी हितों के चलते हमारे प्रयासों को रोका गया है। ये साफ है कि आतंकवाद की चुनौती से निपटने में ईमानदारी का अभाव है। ईमानदारी से लड़ने की राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं है।
While the 9-11 terror bombings in this iconic city of New York had changed the landscape of the global counter-terror architecture, the 26/11 Mumbai terror attacks shook the collective conscience of the world's largest democracy. But regretfully, justice still continues to elude the victims of the Mumbai terror attacks. I'd like you all to listen to this particular sound file in the presentation, even as the terror attacks were unfolding.
छत पे चल रहा है, कोई आ रहा है जा रहा है, उसको फायर ठोको, उसे नहीं पता यहाँ पे क्या हो रहा है।
इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
तो जो जहाँ पे आपको मूवमेंट नजर आती है, बंदा की छत पे चल रहा है, कोई आ रहा है जा रहा है, उसको फायर ठोको, उसे नहीं पता यहाँ पे क्या हो रहा है।
इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
भारत और अमेरिका दोनों ने मिलकर साजिद मीर को ग्लोबल आतंकी घोषित करने का प्रस्ताव रखा था। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बारह सौ अड़सठ अलकायदा प्रतिबंध समिति के तहत रखे गए इस प्रस्ताव में मीर को ब्लैकलिस्ट में डालने और उसकी संपत्ति जब्त करने, यात्रा पर प्रतिबंध और हथियार प्रतिबंध लगाने की बात कही गई थी, लेकिन चीन ने इस पर अड़ंगा लगा दिया। साजिद मीर पर प्रस्ताव गिर जाने के बाद भारत ने संयुक्त राष्ट्र पर भी सवाल उठाए। यूएन पर सवाल, ऐसे जरूरी प्रस्तावों को बिना कोई कारण बताए कैसे ब्लॉक कर सकते हैं? जवाबदेही और पारदर्शिता का युग है, ऐसे में इस तरह से ब्लॉक करना गलत। भारत ने पूछा कि प्रस्ताव फिर पेश करने की अनुमति मिल सकती है या नहीं। साजिद मीर पर भारत के प्रस्ताव को ब्लॉक करने का सीधा मतलब pakistan के गुनाहों पर पर्दा डालना है। क्रॉस बॉर्डर आतंकवाद में pakistan का रोल किसी से छिपा नहीं। इसके बाद भी चीन आतंकवाद की नर्सरी बन चुके pakistan की अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर वकालत करता रहा है। खैर, जहां तक साजिद मीर और छब्बीस ग्यारह हमले का मामला है तो पूरा घटनाक्रम जानना जरूरी है। छब्बीस ग्यारह का साजिद कनेक्शन, लश्कर तैयबा का आतंकी है साजिद मीर। मीर पर दो हज़ार आठ के मुंबई हमलों का अंजाम। छब्बीस ग्यारह हमले में एक सौ छियासठ लोगों की मौत हुई थी। साजिद मीर पर अमेरिका ने भी रखा था इनाम।
साजिद मीर पर 50 लाख अमेरिकी डॉलर का इनाम। संयुक्त राष्ट्र की एक मीटिंग में भारत ने पिछले साल भी मुंबई हमलों का मुद्दा उठाया था। इन हमलों में साजिद मीर के शामिल होने के सबूत के तौर पर ऑडियो क्लिप भी चलाया गया था, जिसमें मीर को ये कहते हुए सुना गया था, छाबड़ हाउस पर हमला करो। हालांकि मीर को एक मामले में pakistan की अदालत ने पिछले ही साल जून में 15 साल कैद की सजा सुनाई थी। यानी pakistan ने ऑफिशियली ये मान लिया था कि साजिद मीर पाकिस्तानी नागरिक है और pakistan में है। लेकिन pakistan की नापाक कहानी तब सामने आई कि बाद में उसने ये दावा कर दिया कि साजिद मीर मर चुका है। भारत समेत कई देशों ने pakistan से इसका सबूत भी मांगा था। आतंकवाद रोधी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफएटीएफ की बैठक में भी ये मुद्दा उठा था। pakistan साजिद मीर की मौत का एक भी सबूत दुनिया को नहीं दे सका और अब भी उसी pakistan के झूठ को चीन ने अपनी मक्कारी का कवच पहना दिया है और साबित कर दिया है कि pakistan झूठा तो चीन मक्कार है।